आज हमारा बहुत अमेजिंग चैप्टर शुरू होने वाला है banking. और banking में से तो बहुत सारे आपके एमसीक्यूज आ, आ सकते हैं, बहुत सारे एमसीक्यूज, और इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक भी होंगे आपके इस चैप्टर में, ठीक है। तो हमें शुरू करना है banking, और banking में सबसे पहले हमें पढ़ना क्या है, commercial bank के बारे में। क्या पढ़ना है? commercial bank के बारे में। अब commercial bank की थोड़ी सी हम थोड़ी सी हिस्ट्री जान लेते हैं। जैसे बता दूं कि सबसे पहला commercial bank जो था वो बैंक ऑफ कोलकाता 2 जून 1806 में आया था, जिसको बाद में जिसका नाम बदल दिया गया था, बाद में बदल के इसका नाम क्या रख दिया गया था, बैंक ऑफ बंगाल 2 जनवरी 1809 में। उसके बाद एक और बैंक, बैंक आया बैंक ऑफ बॉम्बे 1840 में। उसके बाद एक और बैंक आया बैंक ऑफ मद्रास इन 1843 में, ठीक है। बाद में ना ये तीनों बैंक हैं, bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास, इन तीनों बैंक को मर्ज कर दिया गया, ठीक है, नेशनलाइज कर दिया गया और एक नया बैंक लॉन्च किया गया जिसको आप बहुत अच्छे से जानते हो, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 1955 में, ठीक है। 1955 में इन तीनों बैंक को मर्ज करके ये वाला बैंक ओपन किया गया, नेशनलाइज किया गया, ठीक है। अब जानते हैं आखिर commercial bank है क्या, क्या इसकी मतलब पूरी नॉलेज लेंगे, सब कुछ इसके बारे में पढ़ना है हमें, ठीक है। तो हमारा टॉपिक है commercial bank के बारे में समझना है हमें अच्छे तरीके से। तो कुछ commercial bank आपको दिख रहे होंगे, बहुत सारे commercial bank हैं यहाँ पे, जिसमें प्राइवेट बैंक भी है और पब्लिक बैंक भी है। पब्लिक मतलब गवर्नमेंट बैंक भी है, ठीक है। तो जैसे आपको दिख रहा होगा इसमें प्राइवेट बैंक जैसे आईसीआईसीआई बैंक हो गया, ठीक है, एक्सिस बैंक हो गया, ये सब क्या है, ये सब एक प्राइवेट बैंक है। और बाकी जितने भी हैं आपके एचडीएफसी बैंक को छोड़कर और आईडीबीआई बैंक को छोड़कर और भी एक दो, एक, एक दो को छोड़कर सब ये सरकारी बैंक है, पब्लिक बैंक है, ठीक है। और पब, यहाँ तो हमारे इंडिया में तो प्राइवेट बैंक भी है, पब्लिक बैंक भी है, फॉरेन बैंक भी हमारे कंट्री में है, ठीक है, और, और रीजनल रूरल बैंक भी हैं, बहुत कुछ है, बताऊंगा धीरे धीरे करके। आपको सिर्फ अभी नॉलेज दे रहा हूँ कि आखिर ये बैंक commercial bank है क्या, ठीक है, इसमें कौन कौन से बैंक्स आते हैं। जैसे आपके सामने दिख रहा होगा कि commercial bank जो है उसका मेन हेडिंग कौन, मेन हेड कौन है, आरबीआई। आरबीआई के अंडर में दो बैंक चलते हैं, शेड्यूल बैंक और एक अपना अनशेड्यूल बैंक। शेड्यूल बैंक में जो आते हैं वो आते हैं commercial bank. शेड्यूल बैंक में commercial bank आते हैं, मतलब ये सारे काम शेड्यूल्स चलते हैं, आरबीआई के कंट्रोल में चलते हैं, आरबीआई इनको बताता है क्या कैसे करना है, कैसे कैसे नहीं करना। अब commercial bank जो होते हैं वो चार तरह के होते हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक मतलब सरकारी बैंक, प्राइवेट सेक्टर बैंक मतलब आपके जो प्राइवेट बैंक होते हैं, HDFC bank, IDBI bank, Axis bank, ये सब क्या है, ये प्राइवेट बैंक है। फॉरेन सेक्टर बैंक मतलब बाहर की कोई बैंक है, उसका उसने अपना ब्रांच यहाँ खोल लिया है, पर बताओ वो ब्रांच तो खोल रहा है पर वो किसके अंडर में चलेगा, हमारे आरबीआई के अंडर में चलेगा, हमारे सेंट्रल बैंक है ना आरबीआई, उसके अंडर में चलेगा। है वो ब्रांच बाहर की, पर कोई नहीं, वो हमारे अंडर में, हमारे कंट्री के RBI central bank of India के अंडर में ही वो, अ, चलने वाला है, ठीक है। उसकी पूरी कंट्रोलशिप, सुपरवाइजर सब वही करेगा। रीजनल रूरल बैंक, अब ये रीजनल रूरल बैंक भी commercial bank की तरह होते हैं, पता नहीं कहाँ खोलते हैं, ये खोलते हैं उन बैकवर्ड एरिया में जहाँ पे कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नहीं होता, मतलब कोई बैंक नहीं है वहाँ पे, कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन नहीं है जो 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 गरीब किसानों को लोन प्रोवाइड करे। तो ये रीजनल रूरल बैंक स्पेशली वहीं ओपन किया जाता है ताकि कम इंटरेस्ट रेट पे ये लोगों को लोन दे सकें। ठीक है, चलिए तो commercial bank क्या नॉलेज लेंगे अच्छे तरीके से। commercial bank क्या है, commercial bank क्या है, देखो definition जरा। A commercial bank is a financial institution, commercial bank एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है विच एक्सेप्ट डिपॉजिट, जो डिपॉजिट को एक्सेप्ट करता है फ्रॉम द पब्लिक, पब्लिक से, and give loan for purpose of consumption. और क्या देता है, लोन देता है किसके लिए, कंजप्शन के पर्पस के लिए या फिर एंड इन्वेस्टमेंट, और इन्वेस्टमेंट के पर्पस के लिए। मतलब अगर एक कंज्यूमर जाता है लोन लेने के लिए तो वो किस लिए लेगा, वो लेगा हाउस लोन, होम लोन जिसे कहते हैं, ठीक है, और या तो कार लोन या तो एजुकेशन लोन, ये सब कंजप्शन के पर्पस के लिए है। लेकिन अगर कोई बिजनेसमैन जाता है कि लोन लेने के लिए तो वो क्या हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए हो जाएगा, है ना। तो commercial bank ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो लोगों से एक्सेप्ट करता है डिपॉजिट और लोगों को क्या देता है, लोन वगैरह देता है। लोन किस पर्पस के लिए, कंजप्शन के लिए या फिर इन्वेस्टमेंट के लिए। जिनका मेन मोटिव क्या होता है, जिनका मेन एम क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ क्या कमाना, प्रॉफिट कमाना। With the aim of earning motive, जिनका अर्निंग प्रॉफिट, अर्निंग करना है इनको, प्रॉफिट कमाना है इनको, इनका एक ही मकसद होता है, सिर्फ प्रॉफिट कमाना, ठीक है। और commercial bank में private bank, public bank, regional rural bank और फॉरेन सेक्टर बैंक भी आ जाते हैं। चलिए, banking का खुद का कंपनीज एक्ट है, banking कंपनीज एक्ट 1949, मतलब commercial bank की खुद के एक्ट है 1949, ठीक है, ध्यान रखना, आपके एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है ये चीज। commercial bank कंपनीज एक्ट 1949, ठीक है, ध्यान रखना चीज का। यहाँ पे इसके कानून से मतलब जितने भी banking के जितने भी लॉज हैं, कानून हैं, वो सब इसी एक्ट के अकॉर्डिंग चलते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं आगे। आगे क्या है, आगे है function of commercial bank. Function of commercial bank, commercial bank का फंक्शन क्या है। तो आज हमारा जो ये होगा कि हम ना commercial bank के फंक्शंस के बारे में बहुत अच्छे डिटेल में पढ़ने वाले हैं। देखो फंक्शन का मतलब क्या है, commercial bank के फंक्शन मतलब आखिर commercial bank का काम क्या है, आखिर commercial bank का काम क्या है, function of commercial bank. भाई किससे पूछ लो, एक छोटे बच्चे से पूछ लो, एक किससे पूछ लो, ठीक है, किसी से भी पूछ लो, वो यही बताएगा कि commercial bank का काम क्या होता है। commercial bank का काम होता है क्या, एक्सेप्ट करना और लोगों को लोन देना, पैसा एक्सेप्ट करना और लोगों को लोन देना, ये मेन काम होता है किसका, commercial bank का। लेकिन क्या सिर्फ इतना ही काम होता है? नहीं, बैंकों के और काम भी होते हैं, जिसको मैं अपनी लैंग्वेज में ये कहता हूं कि हाथी के दिखाने के दांत कुछ और हैं और खाने के दांत कुछ और हैं। मतलब हाथी दिखा कुछ और रहा है, मतलब बैंक दिखाने को तो दिखा क्या रहा है कि भैया मेरे तो दो ही काम है यहाँ पे, मेन काम एक एक्सेप्ट डिपॉजिट और दूसरा एडवांसिंग ऑफ लोन, लेकिन वो पेट पीछे और भी काम कर रही हैं जिससे वो बहुत तगड़ा कमा रही हैं, बहुत तगड़ा कमा रही हैं उससे, ठीक है। तो आओ शुरू करते हैं function of commercial bank.
आखिर बैंकों के क्या-क्या काम हैं, ठीक है। तो आपको एक चार्ट दिख रहा होगा जिसमें आपके लेफ्ट तरफ, लेफ्ट की तरफ प्राइमरी फंक्शंस हैं और राइट की तरफ सेकेंडरी फंक्शंस हैं। प्राइमरी फंक्शन में आपके दो काम आ गए, मतलब हाथी के दिखाने के दांत दो हैं, एक एक्सेप्ट डिपॉजिट और दूसरा advancing of loan. Accept deposit और दूसरा एडवांसिंग ऑफ लोन, मतलब डिपॉजिट को एक्सेप्ट करवाना और लोगों को लोन देना, किस पर्पस के लिए, या तो कंजप्शन के लिए या तो इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है। हाथी के खाने के दांत कुछ और है, मतलब सेकेंडरी फंक्शन, जिसमें बहुत सारे काम दिख रहे होंगे आपको, locker facility, traveller cheque, agency function, discount of bills of exchange, overdraft facility, ये बहुत कुछ है सेकेंडरी फंक्शंस में। तो एक एक करके हमें सारी चीजें पढ़नी है। पहले हम शुरू करेंगे प्राइमरी फंक्शन से, ठीक है। Function of commercial bank, primary function, ठीक। चले तो प्राइमरी फंक्शन में हमारा पहला फंक्शन जो आता है, मतलब हाथी के दिखाने के दांत जो दो हैं उसमें से हम एक पढ़ने वाले हैं, वो है एक्सेप्ट डिपॉजिट, और दूसरा कौन सा है, एडवांसिंग ऑफ लोन। लेकिन अभी तो हम सिर्फ, सिर्फ एक ही पढ़ेंगे, एक्सेप्ट डिपॉजिट। एक्सेप्ट डिपॉजिट के अंदर तीन डिपॉजिट होते हैं, जिसके अंदर पहला डिपॉजिट क्या है, डिमांड डिपॉजिट। एक्सेप्ट डिपॉजिट मतलब अगर आप बैंक को पैसे डिपॉजिट करोगे ना, तो आप तीन तरीके से पैसा डिपॉजिट कर सकते हो। पहला क्या है, डिमांड डिपॉजिट। डिमांड डिपॉजिट में क्या होता है कि आपने सुना तो होगा करंट अकाउंट सुना होगा, करंट अकाउंट जब एटीएम जाते हो तो आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, एक करंट अकाउंट एक सेविंग अकाउंट। करंट अकाउंट किसके होते हैं, बिजनेसेस के, ठीक है। वो करते हैं डिमांड डिपॉजिट। मतलब कि डिमांड डिपॉजिट का मतलब यहाँ पर है कि वो अपनी डिमांड के अकॉर्डिंग पैसा डिपॉजिट कर सकते हैं और अपनी डिमांड के अकॉर्डिंग पैसा निकाल सकते हैं कितनी बार भी, और उनके अकाउंट में जितने पैसे पड़े हैं वो सारा भी निकाल सकते हैं। उसमें कोई टाइम लिमिट नहीं होता, उसमें कोई अमाउंट लिमिट नहीं होती। लेकिन हमारा, हमारे साथ तो ऐसा होता है कि भैया हम एक दिन में इतना ही निकाल सकते हैं और इतनी बार निकाल सकते हैं, पर वो हमारा डिमांड डिपॉजिट नहीं है। डिमांड डिपॉजिट मतलब current account deposit. Current account में आप कितनी बार भी डिपॉजिट कर लो, कितनी बार भी निकाल लो, कितनी, कितने पैसे भी निकाल लो, ये नहीं कि आपके, आपके अकाउंट में पड़े हैं दस हज़ार रुपये आप निकाल लो बीस हज़ार, ऐसा नहीं हो सकता। जितने पैसे पड़े हैं उसको आप निकाल सकते हो, ठीक है। कोई टाइम लिमिट नहीं होता इसमें, कोई अमाउंट लिमिट भी नहीं होती। तो डिमांड डिपॉजिट तक वो डिपॉजिट हो गया। क्या लिखा है, demand deposit are those deposit which are repayable by bank on demand. जो बैंक आपको वापस कर देगी, बैंक आपको रिपे कर देगी किस पर, अपनी डिमांड के according. This can be withdrawal by any number of time, जिसमें हम कितनी बार भी विड्रॉल कर सकते हैं। इस पे कोई भी आपको इंटरेस्ट मिलेगा, no interest is paid on such deposit. This deposit are made by businessman. इसे बिजनेसमैन बनाते हैं ताकि वो अपने डे टू डे ट्रांजेक्शन को कैरी कर सकें, to carry out their day to day transaction. जो हमेशा ट्रांजेक्शन होता रहता है, क्योंकि बिजनेस के तो डेली बेस पर ट्रांजेक्शन होते हैं, पैसे आना जाना आना जाना आना जाना चलता रहता है, इसलिए ये एक अकाउंट खुलवाते हैं। बिजनेसेस जो है वो करंट अकाउंट खुलवाते हैं, डिमांड डिपॉजिट खुलवाते हैं, ताकि उनको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उनकी जो ट्रांजेक्शन है वो ज़्यादा हाई रहता है, हाई रहे बस। कितनी बार भी निकाल सकते हैं, कितनी बार भी डिपॉजिट कर सकते हैं। तो असेट डिपॉजिट के अंदर पहला डिपॉजिट क्या था आपका, डिमांड डिपॉजिट, ठीक है। दूसरा डिपॉजिट क्या है आपका, दूसरा डिपॉजिट है असेट डिपॉजिट के अंदर फिक्स्ड डिपॉजिट। फिक्स्ड डिपॉजिट क्या होता है, फिक्स्ड डिपॉजिट वो पैसा होता है जिसे आप डिपॉजिट करते हो एक टाइम पीरियड तक। एग्जाम्पल बताता हूँ, जैसे मान लीजिए मेरे अकाउंट में पड़े हैं पाँच लाख रुपए, कितने पड़े हैं, पाँच लाख, ठीक है। अब मैंने उसमें से तीन लाख रुपए एफडी करा दी, फिक्स्ड डिपॉजिट करा दिया।
तो वो तीन लाख रुपए मेरे अकाउंट से कट जाएंगे, वो मेरे सेविंग अकाउंट से, सेविंग डिपॉजिट में से वो तीन लाख रुपए कट के एक और अकाउंट खुलेगा, वो बैंक वाले खोलते हैं, उसे हम कहेंगे फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट, ठीक है। उसमें वो पैसे डाल दिए गए, तो वो जो तीन लाख रुपए जो एफडी हो रखी है, हो रखी है ना मेरी अलग से, अब वो मेरे पासबुक में दिखने वाला नहीं है। पासबुक में से पैसे कट जाएंगे, दिखेगा भी नहीं कि हाँ मेरे अकाउंट में, मेरे मतलब पासबुक में, मेरे अकाउंट, खुद के अकाउंट में मेरे पाँच लाख पड़े हुए हैं। कितना शो करेगा? दो लाख शो करेगा, क्योंकि तीन लाख तो गए ना। तो ये है आपका एफडी। आप एफडी भी करा सकते हो, ठीक है, फिक्स डिपॉजिट भी करा सकते हो, आपका अलग अकाउंट खुल जाता है, बैंक वाले खोल देते हैं उसका अलग अकाउंट। और वहां पे क्या होता है, आपको इंटरेस्ट रेट जो है बहुत ज़्यादा हाई मिलता है आपको इस पे, फिक्स डिपॉजिट पे इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा हाई होता है, पर आप इसे पैसे निकाल सकते। कब निकालोगे आप इसमें पैसे? पैसे जब आपका टाइम पीरियड हो जाएगा, आपका टाइम पीरियड खत्म होने के बाद ही आप इसके पैसे निकाल सकते हो, आप उससे पहले पैसे नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो फिक्स्ड डिपॉजिट क्या होती है? फिक्स्ड डिपॉजिट और those deposit which can be withdraw, जिसे हम निकाल सकते हैं only after the expiry of certain fix period, मतलब उस सर्टेन फिक्स पीरियड खत्म होने के बाद ही आप निकाल सकते हो, जैसे कि कोई मंथ हो, कुछ साल हो, कैसे भी हो। फिक्स्ड डिपॉजिट मेंटेन कर सकते हैं दोनों, बिजनेस भी कर सकते हैं और हाउस होल्ड भी, हाउस मतलब कंज्यूमर भी कर सकता है आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएगी। द रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो एफडी का वो ज़्यादा हाई रहता है किसके, किस, किससे? नॉर्मल डिपॉजिट मतलब सेविंग डिपॉजिट से। और आपको पता है करंट डिपॉजिट मतलब इंटरेस्ट मिलता भी नहीं है, है ना। तो नॉर्मल डिपॉजिट से ज़्यादा इंटरेस्ट रहेगा किसका? फिक्स्ड डिपॉजिट का। और rate of interest is also depend on time period. और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है ना, जो इंटरेस्ट रेट होता है यहाँ पे दस परसेंट, बारह परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट, वो टाइम के अकॉर्डिंग घटता बढ़ता भी रहता है। फॉर एग्जाम्पल मैं कह रहा हूँ दस परसेंट, दस परसेंट इंटरेस्ट रेट है पूरे साल का, और आपने कराया छः महीने का एफडी, तो जरूर तो ना आपको दस परसेंट ही मिलेगा, आपको कितना मिलेगा? छः महीने का इंटरेस्ट मिलेगा। तो इंटरेस्ट जो है वो फ्लक्चुएट होता है आपके टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग फ्लक्चुएट हो जाता है, ठीक है। तीसरा डिपॉजिट है आपका सेविंग डिपॉजिट, जो नॉर्मली सबके घर में होता ही होता है। सेविंग डिपॉजिट सब सबके पास होता है। तो सेविंग डिपॉजिट में आप पैसे सेव करते हो, आपको इस पे चेक फैसिलिटी मिल जाती है, आपको इसमें इंटरेस्ट भी मिलता है, बट एफडी से कम ही इंटरेस्ट मिलता है। और इसमें रिस्ट्रिक्शन लगी होती है कि आप एक दिन में इतनी बार निकाल सकते हो और इतना पैसा निकाल सकते हो, है ना। सेविंग डिपॉजिट क्या have the features of both demand and saving deposit. भाई इसमें आपको बस ये भी होगा, डिमांड भी है कि हाँ आप अपने अकॉर्डिंग पैसे निकाल सकते हो, लेकिन एक, एक लिमिटेड टाइम तक, एक लिमिटेड अमाउंट तक, उससे ऊपर नहीं। चेक फैसिलिटी प्रोवाइड में हो जा, मिल जाती है आपको डिपॉजिटर को। सम रिस्ट्रिक्शन लग जाता है आपको number of number and amount of withdrawal, मतलब कितनी बार और कितने रुपए निकाल सकते हो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगी होती है, बारह होती है हमारे इसके ऊपर। Rate of interest on this account, इस अकाउंट पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है किससे? फिक्स्ड डिपॉजिट से। तो ये हो गए आपके हाथी के दिखाने के जो दांत थे ना, कौन से? प्राइमरी फंक्शन। उसमें दो फंक्शन थे, एक एक्सेप्ट डिपॉजिट और एक दूसरा एडवांसिंग ऑफ लोन। तो एक दांत तो पढ़ लिया हमने, मतलब एक्सेप्ट डिपॉजिट तो पढ़ लिया। अब आते हैं दूसरे के बारे में। प्राइमरी फंक्शन का दूसरा पॉइंट क्या था? एडवांसिंग ऑफ लोन। अब बारी है एडवांसिंग, देखो एक्सेप्ट, एक्सेप्ट डिपॉजिट तो पढ़ लिया हमने, अब बारी है एडवांसिंग ऑफ लोन, मतलब कि बैंक जो है आपको लोन भी प्रोवाइड कर देती है, बैंक जो है वो आपको लोन भी प्रोवाइड करती है। अब हम पढ़ेंगे लोन किस तरह के होते हैं जो हमको बैंक प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो आइए advancing of loan, advancing of loan में पहला लोन क्या दिया हमने? Cash credit. कैश क्रेडिट को आप लॉन्ग टर्म लोन भी कह सकते हो, जब बैंक आपको लॉन्ग टर्म, लंबे समय तक का लोन देती है, और बैंक आपको इसके बदले क्या लेती है आपसे? क्वालिटी सिक्योरिटी, मतलब कुछ गिरवी रखना पड़ता है आपको, तभी आपको पैसे मिलेंगे। पर कहाँ मिलेंगे? आपके अकाउंट में। आपके अकाउंट में आपके पैसे ट्रांसफर कर दिए जाएंगे, लेकिन तब जब आप कुछ क्या करवाओगे, गिरवी रखोगे वहां पे। तो कैश क्रेडिट सिंपल है, cash credit the more commonly offered to businesses than individual, मतलब ज़्यादातर कंज्यूमर से ज़्यादातर किसको मिलता है? ये बिजनेस को मिलता है, मतलब बिजनेस को मिलते ज़्यादातर तो वही लेते हैं लोन इस चीज़ को। It require that that a security be offer up as collateral, collateral on the account in exchange for cash. Cash लेने के लिए आपको, मतलब ये ऑफर लेने के लिए आपको सिक्योरिटी में कुछ ना कुछ जमा करना ही पड़ता है। सिक्योरिटी में आपका टेंजिबल एसेट्स हो सकता है, या फिर आपका स्टॉक, या फिर रॉ मटेरियल, या फिर कोई अदर कमोडिटी हो सकती है, ठीक है। द क्रेडिट लिमिट एक्सटेंड ऑन, और जो, जो क्रेडिट लिमिट होगा, मतलब जितना आपको लोन मिलेगा, लोन अमाउंट आपको कम मिलेगा आपके सिक्योरिटी अमाउंट से। मतलब अगर मान लीजिए आपको 10 लाख का लोन लेना है तो आपको कम ज़्यादा, ज़्यादातर ज़्यादा अमाउंट का क्या देना पड़ेगा, सिक्योरिटी देना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल आपकी बिल्डिंग कम से कम 10 लाख से ऊपर ही होनी चाहिए, 12 लाख, 15 लाख, 20 लाख। अगर आप बिल्डिंग बिल्डिंग का भी रख रहे हो ना तो आप उसमें, ठीक है।
मैंने आलू डाला इसमें।
चलिए उसके बाद <clears throat> सो उसके बाद एडवांसिंग ऑफ लोन के अंदर, एडवांसिंग ऑफ लोन के अंदर उसके बाद क्या आ जाएगा आपका, कैश क्रेडिट तो हो गया, उसके बाद आ जाएगा आपका demand loan. Demand loan, demand loan थोड़ा सा अलग है, डिमांड लोन थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सा मिलेगा आपको इस चीज़ में। देखो डिमांड लोन क्या होता है, ये बहुत रेयर होता है, बहुत रेयर, ना के बराबर है, ये बहुत रेयर मिलता है किसी को। इसमें बैंक ना खुद कस्टमर से बोलते कि सर आप लोन ले लीजिए, आप लोन ले, ले लीजिए और अपने डिमांड के अकॉर्डिंग आप वापस कर देना है, मतलब आप चाहो कभी वापस कर देना, पर आप लोन ले लीजिए। प्रोसेस तो उसमें वही रहता है कि इसमें भी सिक्योरिटी आपको जमा करनी पड़ती है, इसमें आपको इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे एक बेनिफिट है कस्टमर का कि कस्टमर अपने अकॉर्डिंग पैसा वापस करेगा, ठीक है। लेकिन बैंक पता है, अगर, अगर एक्चुअल बात किया की जाए, बैंक पागल नहीं है, बैंक पागल नहीं है ऐसा ये सब लोन देने के लिए।
बैंक को पता है कि ये लोन हम उसको देंगे जो इस पैसे को भी टाइम से वापस दे देगा, क्योंकि ये लोन उन्हीं को दिए जाते हैं जो पहले कई बार लोन ले चुके होते हैं और कई और एकदम सही समय पे सही सही अमाउंट दे चुके होते हैं। तो ये बहुत रेयर है किसी को ऐसा लोन ऑफर करना। उन्हें वो बैंकों वाले बैंक वालों को पता होता है कि ये पैसे भी उनको टाइम पे ही मिलने वाला है, ठीक है, क्योंकि जो कस्टमर है वो टाइम पे दे देगा, उसे पता है पूरी नॉलेज की कितने कितने पैसे कब देने होते हैं, और अगर नहीं भी देगा तो उसे पता है कि मैं आगे जब जब कहीं और से लोन लूंगा तो मेरा क्रेडिट स्कोर थोड़ा सा खराब दिख, दिख सकता है, तो उसे ही पता है उसे भी लोन वापस टाइम पे देना ही देना है। तो डिमांड लोन जो है सिंपल है, डिमांड लोन यहाँ पे ऑफर किया जाता है कस्टमर को और अपने डिमांड के अकॉर्डिंग वो वापस कर सकता है पैसा, लेकिन इंटरेस्ट के साथ और क्वालिटी सिक्योरिटी तो तब भी जमा करनी पड़ेगी कस्टमर को, ठीक है। बहुत रेयर है ये, बहुत रेयर है। Demand loan refers to those loan which can be recalled on demand by a bank at any time, कभी भी वो वापस कर सकते हैं। The entire sum of demand loan is create, uh, credited to the account and interest is payable on the certain entire sum. मतलब ये है कि जो अमाउंट है उसके साथ साथ आपको इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा जो जिसको ये लोन मिलता है। चलिए एडवांसिंग ऑफ लोन में अब आते हैं थर्ड लोन जिसका नाम है short term loan. Short term loan भैया तो बहुत सुना है आपने, जो कम समय तक का होता है, एक साल के अंदर तक का होता है, ठीक है। शॉर्ट टर्म लोन में अगर मैं एग्जाम बताऊं, जैसे overdraft facility, credit credit card से आप लोन लेते हो, मतलब सामान परचेज करते हो तो आपको देना पड़ता है। ईएमआई जो हो गया आपका, कोई कोई चीज़ आप ईएमआई ले ईएमआई पे ले रहे हो तो भी आपका शॉर्ट टर्म लोन है। तो शॉर्ट टर्म लोन तो बैंक को प्रोवाइड करती है और इसमें भी आपसे क्वालिटी सिक्योरिटी रखती है, ठीक है। और बैंक आपको ये लोन आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर देती है। कभी कोई भी लोन आपको, वैसे भी कोई भी लोन आपको कैश में नहीं मिलता, आपके अकाउंट में ट्रांसफर होते हैं। तो शॉर्ट टर्म लोन भी ऐसा है। This they, they, uh, they are given as personal loan against some quality security. Personal loan दिया जाता है पब्लिक को क्वालिटी सिक्योरिटी के अगेंस्ट में। The money is credited to the account of borrower, जो लोन ले रहा है उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाते हैं और बोरोवर वहां से पैसे निकाल सकता है। और जब, जब लोन वापस करेगा तो उसको इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। सेम है, बस इसमें शॉर्ट टर्म लोन है, वो थोड़ा वो कैश क्रेडिट जो था वो लॉन्ग टर्म लोन था। क्लियर? ये हो गया आपका क्या पॉइंट, कौन से पॉइंट हो गए सारे ये आपके? ये हो गया आपके प्राइमरी फंक्शन। प्राइमरी फंक्शन के दोनों पॉइंट कौन से? एक्सेप्ट डिपॉजिट और दूसरा advancing of loan. Accept deposit में तीन डिपॉजिट थे आपके, फिक्स्ड डिपॉजिट और सेविंग डिपॉजिट और आपका demand deposit. Advancing of loan में तीन लोन है आपके पास, कैश क्रेडिट, डिमांड लोन और शॉर्ट टर्म लोन। क्लियर? चलिए अब बात करते हैं सेकेंडरी फंक्शन। सेकेंडरी फंक्शन जो है वो क्या है, मतलब बैंक के और भी काम होते हैं, बैंक के और भी काम हैं जो बैंक पीछे कर रही है, ठीक है, जो दिखता नहीं जल्दी पर कर, करते तो हैं। जैसे overdraft facility, bank overdraft facility देती है पर किसको सबको देती है? नहीं, बैंक बहुत ही रेयर कस्टमर को देती है, वो भी करंट अकाउंट पे, जिनके बिजनेस अकाउंट होते हैं, ठीक है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी पता है ना क्या होता है, पर जैसे बता दूं, मान लीजिए आपके अकाउंट में पाँच हज़ार पड़े हुए हैं, लेकिन अगर आप किसी को चेक दे रहे हो आठ हज़ार रुपये का, इसमें एक, इसमें भी अमाउंट फिक्स होता है कि आप इतने रुपये एक्स्ट्रा निकाल सकते हो। मान लो आपको बैंक ने ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दे रखी है तो आपके अकाउंट में पड़े हैं पाँच हज़ार रुपये और आपने किसी को आठ हज़ार का चेक इशू कर दिया, तो आपके अकाउंट से तो आप, आपके अकाउंट में तो पाँच हज़ार पड़े हैं, तो आठ हज़ार चेक इशू क्यों कर दिया आपने? क्योंकि आपको पता है ये आठ हज़ार उसको, उसको मिल जाएंगे। कैसे? पाँच हज़ार आपके अकाउंट से कट जाएंगे और तीन हज़ार रुपये आपके अकाउंट में माइनस पहुंच जाएगा। माइनस मतलब है लोन पहुंच जाएगा, लोन हो जाएगा वो आपके लिए पर, ठीक है, जिसको आपको पे करना पड़ेगा विद इंटरेस्ट। और ये है आपका ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी, मतलब जब बैंक में अकाउंट जब अकाउंट में पैसे ना हो तो आप थोड़ा सा अमाउंट ज़्यादा निकाल सकते हो। इसमें एक लिमिट होती है, बैंक आपको लिमिट देता है कि आप इतने रुपये नहीं ज़्यादा निकाल सकते हो बस, ठीक है। ये बैंक आपको फैसिलिटी देती है, सबको नहीं देती, किसी किसी को, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी से कहते हैं। दूसरा क्या है, बिल्स ऑफ डिस्काउंट, मतलब आपने देखो इलेवन में पढ़ा होगा बिल्स ऑफ एक्सचेंज commerce अकाउंट में, ठीक है, उसमें भी आपके पास अगर कोई बी आर है, बिल्स रिसीवेबल है, और आप वेट करना नहीं चाहते तीन महीने तक चार महीने तक कि आपको पेमेंट मिले, आप वेट करना नहीं चाहते, तो आप बी आर कहाँ लेके जाओ, अपने बैंक लेके जाओ। बैंक अगर आपको ये फैसिलिटी दे रहा है बिल्स ऑफ डिस्काउंट का, तो आप वो बी आर, मान लो बी आर दस हज़ार रुपये का है, आपने वो बी आर किसको दे दिया, बैंक वालों को दे दिया, डिस्काउंट करा लिया, तो बैंक आपको उस बी आर के बदले रुपये दे देगी। कितने रुपये? कुछ रुपये काट कर, आपको दस हज़ार नहीं मिलेंगे, कुछ रुपये काट कर आपको बैंक आपको पैसा दे देगी, ठीक है। वो बी आर किसके पास, किस पास चला गया, बैंक वालों के पास। जब तीन महीने हो जाएंगे, चार महीने हो जाएंगे, तो बैंक का कोई एजेंट जाके वो पैसा खुद अपने पास रख लेगा लाके। आपको तो पैसे मिल गए ना, कुछ कटके मिले पर कोई दिक्कत नहीं, इसमें बैंक वाले फायदा उठाते हैं और आपको थोड़ा नुकसान है, पर नुकसान, नुकसान झेल लोगे आप, क्योंकि आपको पैसा जल्दी तो मिल गया है, टाइम से पहले मिल गया ना पैसा आपको। तो बिल्स ऑफ डिस्काउंट भी फैसिलिटी है जो बैंक आपको प्रोवाइड करती है और बैंक इससे कमाती भी है, ठीक है। थर्ड क्या है, एजेंसी फंक्शन, मतलब बैंक आपके लिए लाइक एजेंट वर्क भी करती है। एजेंसी फंक्शन मतलब बैंक आपके लिए लाइक एजेंट वर्क करती है। एजेंट मतलब वो काम जो आप कर सकते थे पर कर कोई और रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल किसी को, किसी को हर महीने पेमेंट देनी हो बैंक के थ्रू, बैंक के थ्रू, तो आप उनको परमिशन दे दो, वो हर बार हर महीने आपको आपकी पेमेंट उनको दे देंगे। अगर कहीं से पैसा रिसिप्ट करना हो तो कर लेंगे। शेयर्स वगैरह, शेयर्स वगैरह में पैसा लगाना हो, ठीक है, शेयर्स, शेयर्स पे अगर पैसा लगाए हैं वहाँ से डिविडेंड रिसीव करना हो, प्रॉफिट रिसीव करना हो, तो बैंक भी आपके लिए काम करती है। इवन तो अब तो ऐसा हो गया, कोई कोई बैंक तो बैंक में ऐसा हो गया कि एजेंट आपके घर पे आते हैं बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए। तो एजेंसी फंक्शन मतलब बैंक के, बैंक हमारे लिए लाइक एजेंट वर्क भी करता है, जिसके लिए वो चार्जेस लेता है, ऐसा नहीं फ्री में करेगा, चार्जेस लेगा, ठीक है। चलिए लॉकर फैसिलिटी, हाँ भाई बैंक में लॉकर फैसिलिटी मिलती है, लॉकर मिलती है जिसमें हम अपने हीरे जवाहरात मोती वगैरह डॉक्यूमेंट वगैरह जमा कर सकते हैं और बैंक वहां से क्या लेता है, उसके बदले रेंट लेता है, आपके अकाउंट से पैसे कट जाते हैं, ठीक है। तो लॉकर फैसिलिटी जो बैंक आपको प्रोवाइड करता है और उसके बदले आपसे रेंट ले आते हैं, आपके अकाउंट से पैसे कट जाते हैं, तो यहाँ बैंक यहाँ से भी कमा रहा है, है ना। लास्ट है ट्रैवलर चेक। ट्रैवलर चेक क्या होता है, देखो एग्जाम्पल बताता हूँ, आप समझ जाओगे।
मान लीजिए आप बाहर घूमने जा रहे हो, यूएसए घूमने जा रहे हो, और आपको कैरी नहीं करना क्या इंडियन करेंसी भी और यूएसए करेंसी, मतलब डॉलर भी आपको करेंसी, डॉलर जो है वो भी कैरी नहीं करना और, और इंडियन रुपीज़ भी आपको कैरी नहीं करना। तो आपके, आपको याद आया कि यार मेरा जो बैंक है ना मुझे ट्रैवलर चेक भी दे सकता है अगर मैं वहाँ पे अप्लाई करूँ तो। ये ट्रैवलर चेक क्या होता है, ये बिल्कुल चेक की तरह ही होता है। इसमें अमाउंट और सारी डिटेल पहले से फिल होती है, अमाउंट भी फिल होता है। आपने मान लो आपने पाँच सौ रुपये आपने पाँच सौ रुपये का ट्रैवलर चेक बनवाया है, तो इसका मतलब हर पेज पे पाँच सौ रुपये लिखे होंगे, ठीक है। तो आपने ट्रैवलर चेक बनवा लिया पाँच पाँच सौ रुपये का, सारी डिटेल पहले से प्रिंटेड होती है, बस आपको कैरी करना है। और मान लो आप बाहर गए, आपको कुछ परचेज करना है पैसों से, तो आपके पास पैसे तो है नहीं, तो आपके पास ट्रैवलर चेक तो है, क्या करोगे आप ट्रैवलर चेक का? आपने उसमें से एक, एक पेज निकाला, साइन किए और आसपास जो भी दिखा आपको, कोई बैंक दिखा दिखेगा वहाँ का यहाँ का, कहीं कोई कभी कहीं से भी, तो आपको उस बैंक के अंदर जाना है, वो ट्रैवलर चेक जमा करना है और आपको बदले में वो पाँच सौ रुपये के जगह वो कन्वर्ट करके आपको डॉलर दे देंगे। पाँच सौ, पाँच सौ रुपये देंगे तो चलेगा थोड़ी ना, तो पाँच सौ रुपये वो कन्वर्ट करके डॉलर में आपको पैसे दे देंगे। अब वो बैंक आपके बैंक से कांटेक्ट करके आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे, ठीक है। तो लेकिन उसके, उससे, उसके लिए बैंक आपसे चार्जेस भी लेता है अलग से। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपको पैसा कैरी नहीं करना पड़ रहा, बस travel cheque, traveller cheque carry करना है बस आपको। तो आप ट्रैवलर चेक से क्या कर सकते हो, किसी बैंक में जाओ बाहर बाहर और उसे उसे जमा करो और पैसा आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये है आपके प्राइमरी फंक्शन और सेकेंडरी फंक्शन। प्राइमरी मतलब हाथी के दिखाने के दांत, जो क्या कहते हैं एक्सेप्ट डिपॉजिट और एडवांसिंग लोन, और प्राइमरी खाने के दांत मतलब सेकेंडरी फंक्शन। देखो कितने सारे खाने के दांत हैं, मतलब बैंक कुछ और भी काम कर रही है जिससे पैसा कमा रही है, वह है overdraft facility, bills of discount, agency function, locker facility और ट्रैवलिंग चेक, ट्रैवलर चेक। और भी इसके अंदर बहुत कुछ आते हैं, वो बैंक करती रहती है। अभी मेन मेन तो यही है जो एग्जाम में आते रहते हैं, मेन मेन तो यही है। क्लियर? चलो अब भाई नेक्स्ट टॉपिक मनी क्रिएशन, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसे मैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा आपको, अभी नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और, और बहुत अमेजिंग टॉपिक है ये, ठीक है। चलिए बाय बाय।